अजीज तुल्बाव तालिबात बीए बीए से बीकॉं सालिवावज की तमाम तुल्बाव तालिबात हम उर्दू में यूनित फर्स्ट अफसान के का पहिला अफसाना शत्रंज की बाजी का मुताला कर रहे थे हम में अभी तक देखा कि इस तरीखे से शत्रंज की बाजी से कौन कौन सी तबाया हो रही है इसके अलावा लखनों के नवाव वाजिद अलीशा किस तरीखे से वहां के लोग उनकी हाला नफस फास्ती में इतने जादा ढूप चुके थे कि उन्हें कुछ वहां का इल्म या अच्छे और बुरी की तमीज नहीं थी खैर यह दो दोनों दोस्त को यानि मिर्जा सज्जाद अली और मियरोशन अली इनके शत्रंज खेलने के अंदास से हो उनके शत्रंज की बाजियों से बहुत सारी तरीखे से यहां पर बताया गया है मुश्य प्रेम चंद ने कि किस तरीखे से लोग ऐश्व में मुचला थे जिसकी वज़ा से लोगों का वहां बेजार इद्दम हाल कर सथा खराब था खेल वहां से पहले वो अपने घरज पे खेलते थे वहां से तंग बद करके भगाये गए पर लौशन अली के घर पर आए पिर वहां पर खर्जदार वहां पर आ आ गये फॉज की तरफ से तो पिर जाकर गोंती नदी के पार एकिनी मज्जीद में जाकर वहां पर अपना शौफ पुरा करने लगे लगे वहीं से उन्हों ने देखा कि इस्ट्रेने कंपणी फॉज वापस आ गई है पूरे चारु तरफ पहेल देई है फिर भी उन्हें उसके फिकर नहीं बड़के अपने शत्रंच की ही खेल का उसके ही उनका ध्यान फिर उसके बाद कहा रहा है कि फिर वो जाती ही है और वहां से वो बड़नावा वाजिदेने शाल को पकड़कर भी लेकर आ जाती है तो वहां के जो लोग है सिर्फ वह आख करते हैं और खामोश हो जाते हैं इसी चीज़ की में तौफिक उनको नहीं होई क्यों तो उनके अंदर से जो जजबात सबसर्द हो चुके हैं जो गारत जो इजज़त और अखार जो बाद होती है वो सब उनके आईश परश्टी के नीचे दब कर रहे गया है इसलिए किसी ने भी अभी तर इनको को मजाहमत तर्वार बाद वाख्या होगा है कि जो बगर हिंसा के आसानी से जहां के वहां मामला हो गया और दिरफ्ता भी लेकर भी चले गए खैर यह दोनों जब इसके आगे होए हैं देखते हैं और उतना ही सोच कर अपने आपको खुश करते वे अपने शक्रत के लिए में लग जाते हैं नावब कुझे हुए फौट सामने से निकल गई इनके जाते हैं मिर्जा जी ने कली वाजी बिचा दी हार की चोड़ बुरी होती है रवीर साहब ने कहा आये नावब साहब की हालत इज़ार पर एक मरस्या कहे डाले लेकिं मिर्जा जी की वफादारी और इताशारी अपने हाल के साथ गायब हो गई थी और शिकस्त का इंतखान लेने के लिए बेसबर हो रहे थे देखिए सब चीजे और बुल गए और फिर शक्रच की बाजी जो हारी है वो बद्दा लेने के वास्ते हो और वापस अपने काम में लगए और मिर्जा अपनी खुशी में वह और एक खुशी के इसमें रहना बस यहीं यहां के लोगों का मजगला रही चुका था शान हो गई मजद के खंडर में चंगाटों ने अजान देना शुरू कर दी अबादीले अपनी घोसलों से चिमट कर नमाज मजब आगार करने लगी और दोनों खिंदाज बाजी पर डटे गोया वखुम के प्यासे सुर्मा मौत की बाजी खेर रहे हो मिर्दा मतवाति तीन बाजी आख चुके थे मिर्दा तीन बाजी आख चुके थे और वो बजदा लेने के लिए आप ज्यादा जोश में खेर रहे थे वह बार बार जीतने का मुस्तकिल इरादा करके खुब समद समद कर तर्वियत पर जोड़ दे कर खेलते थे लेकिन एक ना एक चाला ऐसी खराब पड़ जाती थी कि सारी बाजी बिगड़ जाती थी इधर नवीर सहाब हजले पड़ते थे ठूम्रिया गाते थे चुटकिया लेते थे आवास कसते थे जिला और जगत में कमान दिखाते थे आएसे खूश थे गोया हो गोया धर्फी में हाथ आगया है निजजदा सहाब इंकी खुश खुश्श पीड़या सुन सुनकर जंचलाते थे और बार बार तेवज्य चलाते कर कहते थे आप चालना तंदी किया कीजिए यह क्या कि चाल चले अस्वारल बदली जो कुछ करना हो एक वार वार करके कीजिए जनाब आप मोहरे पर अनूली क्यों रखते हैं मोहरे को बेला छोड़ जा कीजिए जब तक चाल पर फैसलर ना हो जाए मोहरे को हाथ ना लगाया कीजिए हजरत आप एक चाल आध आध घंपे में क्यों चलते हैं इसकी सनाद नहीं जिसकी एक चाल में पांच मिनट से ज़्यादा लगे इसकी मा समझी जाए फिर आपने चाल बदली मोहरा वही रख दीजिए खैर इस तरिग्राफ में इनसान का अपना एक जो तरिखा होता है वो यह प्based से आप कर ने क्या देख रही है कि बहूष करता है तो वहाँ कर बेक पर इमानिया और गलत रहुन्या यह अपने आपको बखेलाना यह अपने आपको बड़ा को बताना यह बहुत ज़ादा जाकें कि जीता लगीह कुछ करता है वह अच्छा आंदाद अपना निकोछिश करता अजिस सांग्स कोजदा雀स को ज़ही होग्त है और अपते हमेरे अपने तरीखें से कि आए हैं देरे अपने शिकस्त बद्ले और ज्यादा बद्ले लेने की कोशिश में और ज्यादा में खेलता है लेंगे खिर और वही हाल नोता है, जिसकी वज़ा से यहां पर कहा रहा है कि मीर सचाब आग जीत रहे हैं इसलिए मीर सभाप पर क्या करें कुछ स्क्षाइब कर रहे हैं या और खुशी के ठोर्याग आ रहे हैं और अलग अलग तरीफे से वो नीज सहाब को वो सब्सक्राइब तर्फ करते हुए जिसके में से इंडी रोशन और ज्यादा उनकी नुखस निकार रहे हैं अपने एंडी नुखस निताल रहे हैं जैसा हम आँ तर बाइन देखते हैं तो हारते हैं तो बच्चे क्या और जो तो घुश्य में पर शुरू कर देते हैं एक्सा इन्हों यहां पर इतरा शुरू किया कि मोरे को अजली लो इतनी देर चाल मत खेलो और हाथ मत लगा उजबता फैसला नहीं कर लेते अगर हटागे जादा टाइम डे लिए आपने पांच मेंट से जादा को कहा ति तुम्हारी मात समझी जाएगी यानि तुम यह चीज इस तरी है से मिर सहाब उनकर क्या कर रहे थे अपने एक उतराजा जढा कर उनकर और वन्हेस किरना चाहरें यह तो फिर मिर सहाब का ता अधा बोले मैं चाल चली कब शी मिर्जा साब ने कहा मिर्जा साहाब यह दितr संगार हो चुकी है ऍवरी किसी में हुए गर में अरक मिर्षा साहब ने कहा आप खयामत तब मोरे को ना छोड़े तो क्या चाली ना होगी फर्जी पिटते देखा तो भान भी करने लगे लिए आप दोनों के आपस में तू तुमाने होगी तुमारा टाइम होगा तुम्होरा आप में पड़र के बुद्देर हो गई इसलिए अब तुमारा काम खता है अब जाके वहारा तुम चाल नहीं चाल नहीं जाब सकते लेकिन मिर्जा साहब पर नहीं माई भी चलाएगी मैं कैसा चुरू तो खेर इस तरीखिशे कि इन दोरों में चावए बहस का खरार होगी मिर्जा साहब ने का धान जिए आप करते हाड़ी मिर्जा साहब ने का क्यों रखना नहीं रखना मिर्जा साहब ने का आपको रखना पड़ेगा मिर्जा साहब ने फिर का हर्विस नहीं मिर्जा साहब ने का रखेंगे तो आपके फरिष्टे आपके अख्रिकत ही क्या है देखे अब बातों बातों में दोनों में बहसों त करें कि टेर्ट रहा है कि ते तीन बाजी हाथ कुके एंदों जीन if मुझाई गीरें इसलिए मुझली इंसे इसलिए ंढितिराद मुखत रहा है कैसे इस आध पर शख का रहा है है वह ज्यादा बढ़ गशेख साव को आधो नीचानि के लिए बया करने के लिए मुक्तलि एकिरादा कर रहे हैं जिसमें और दोनों बहुते बहुत ज़्यादा बढ़ गए बात बढ़ गई दोनों अपनी टेक्टे गनी थे ना ये दर्ता था ना वो तक्रार में ला महाला गयर मुटालिख बाते होनी लगती है जिनका मनशाद जलीम और अलफाज होते हैं वो सख्ट से सख्ट होना शिरू हो जाते हैं और एक वक्त ऐसा आता है कि सामने वाले को जेख करने के लिए इसान अपनी तमाम हदों को भूल जाता है और उसका मक्सद यही होता है कि सामने वाले को चोटा कर या जलीर करें बस इही चीज़े यहां पर द आप क्या थाक शत्रंच के लिए गा या रियासत शह दिगर है जागिर मेर ज्याने से कोई रहीस्त नहीं हो जाता। अब देखे बात इतनी जादा बढ़ गई कि बढ़ते बढ़ते क्या हो गया मिर ज्याने क्या करें कि इस पर इनकी जाती शासियत पर यानि इनके बाब जादाओं पर बुर्मी उठाना शिरू हो गया अब मिर्ज़ा सहाब ने हुआ मेर रुषण अलिए को कि मुए तुमारे घर में कुए खेला मत तुमारे को इसके बुरूस और खायते खानु ओन आ गास छिन्ते थे लेकिन जिफ और तरिफ फिमा को जागिर मिलनी से क्या मेर रुषण अली को नहीं होता है इनके इस तो यह थोड़ी लुपने आने थे यह भी अपने हादे छोड़ कर पहने लगे मिर साहब ने का घास आपके अबब जान चीटे होंगे यहां तो शेक्रन शिर्पिक पीरियां पुछते भुज़ांगे तो यह पुछते तो हमारी पहले से खेल लेकिन तुमारे कि आपके क्या करते होंगे मिर्जा जी ने का आज ही जाहिए नवाब भाजी हो दीड यहां बावर्ची गिरी करते-करते उमर्द गुज़र गई इस तुफेल में जागिल पा गए आज राइस बन्हों का शौक्त चर नवाब घाजी उर्दीन के पास क्या करते थे बावर्ची थे जब नवाब बाज़शा खुश होते हैं तो उनको क्या करते हैं जागिले अता कर देते थे जिसके बाद बाद में यह लोग अपने आपको बड़े जागिलदार कहें रहें मिलकुल वैसा ही कि लिए मिर्शा साब ने मेर रौशान अली को भी कहा कि तुम्हारे जो वालियत बुर थे नवाब घाजी उर्दीन के पास बावर्ची के खुश रहें उन्होंने जागिलदी तो आज कह रहें कि तुम बड़ बड़ी जागिलदारी अवाईसी का ध्रोप मेर लिए कि तुम बहुत चीखें हो गया हम तो इस धाग है मारे अभॉश तो नवाब के साथ उस्तर खान के साथ में बड़ के क्या करते थे हम प्याला वह वह जवाला थे और अंके साथ वह उतना बचना पीना था है दूनों एक दूसरे के बढ़ाया करते होए दूसरे सा अब अलफास तरफ से तल होते जा रहे है एक दूसरे पर टीचर उशार रहे है मीर सहाब उने कहा जबान साहमालिया वरना बुरा होगा यहां ऐसी बाते सुने के आगी नहीं किसी ने आन दिखाए और हमने दिया तला हुआ खार घंडारा खुल गया फिर आगो अलफास की तर से इस तरीफे से हाथ रखेंगे कि पुरावणा खुल जाएगा यानि कि इस तरीफे से आप मारेंगे कि आपको बहुत जानी तकलिफ होगी यानि कहीं का मतलब यह जोश और जजबे से तो खाली है सिर्फ और सिर्फ बातों के धनी एक दूसरे पर कीचर उचा रहे है और मिर्दा साजन का आप हमारे हौसले ठेकेंगे तो समढ़ जाए तक दर राजमाई हो जाए इधर या उदर फिर शुरू हो गए दोनों में हो इसमें कि मैं मैं बड़ा हूं मैं ज्यादा हमारा आहिमेत वाले है जबकि तुम बिलकुल नहीं फिर कि आनो गार इस तरीफे से जबड़े होए और में सहाब में भी उससे महते का हां आजब तुमसे दबता कौन है दोनों दोस्तों ने कमर से तनवारे दिनकाली इन दुनों अधना और आला सभी कठार फंजर पेश और शीर पंजर बाहनते हैं कि आओ याँ या ना ताओ और शाइका पत्रे उस दौन चाहां कि आखसाम है दिसमे आपर नाम आया एक आथार कहा गया आए । दूमसे उन व्रक्राओं इसे बार्ण दुर करते हैं कि तो अंदर से उनकी ज़स्पा ते जो उनकी टाखर्ट है सब खत्म हो चुती थी फैर दोर आइश्पी बंदे एंगर बेघ्रति नहीं थी आइश्प करना था मगर बेघ्रति थी गहर बिलकुल नहीं खौमी दिलेवी इनका थी मग कि बिले शदी दिलेने कूट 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 के बने वई थी, अंखा और है, गार्ट, पर रहे हैं कि मुल्क जो यह खहमी अपने मुल्क से, अपनी धिरे शहर से, इसके वास के भी दिलेने थी क्या? नहीं, उनके यहास के बच्वाइबक नहीं? लेकिन फुट के बिले थे क्वा कुछिश कर रहे थे इनकी स्यासित जजबात खना हो गए थे बारदशा के लिए स्सुन्त के लिए क्रवाम के लिए कियो मरें क्यों अपनी दूनी फिरू अपिर जजबां करें इंटा धाल विंटल wrap झालें मगर इंटी जजबाद में मुझलख खाफ था खाफ ना था बर जो और खौबी तर हो गए थे देखिए यह बहुत बड़ा एक अल्मिया है कि इंसान जब तक फुद की जात पर नहीं आता है बिल्कुल इसमें जब तक अपनी जात कोई बात नहीं आती है लोगे समझते हैं कि हम महफोज है और हम अच्छे तरिके से हैं हमारा काम यह चीजों मे पड़ना नहीं है बलकि अपने काम खाना पीना रहना अपनी जो मसरोफ है और अपनी जो काम है वो करना ही उसको भी बाहर बुरे अरखनमनी समझते हैं जब कि खौबी सियासी जो मसले है इस पर धियान देना हरिक का फर्ज है लेकि जब पहरा है कि इसकर इसकर हो जाता है कि जब इफ्रादी बात आती है तो वहां पर बहर रहे हैं कि वह बहुत जादा ख़वीगतर हो जाते हैं कि बहुत जादा खुद को ताखा को समझते हुए वो अपनी ख्यूद मताने की कोशिश शिरू कर देते हैं तो यह बहुत बड़ी चीज दे रहा कि आज के दौर के आज भी बिल्कुल हम उसी तरीखे से उस चिकर मुर्कों की तरह हो चुके हैं कि जहां पर देखा हो बावने कि वो कांदार जोगता है जब किसी एक को पकड़कर जुबा करने नहीं कर जाता है तो दूसरे खामुश हो जाते हैं बाद बढ़ आते हैं और शुकर मनाते जिसका कोई वजूद नहीं होता बहुत जल्द वो भी चीज़ क्या हो जाते है और उसके रिज़त में आ जाता है और वो खत्म हो जाता है जो बिल्कुल आज यहां कर हमें मिर्जा सज्जाद अली और मिर्वशन अली के दर्वान देखने मिल रहा है यह किसी एक दो का नही जाता है और दो बजखम का पर गिर पड़े तो कुछ नहीं करें लेकि बच्पन में कहा है तो बच्पन में पहरे है तो नपनी यह उक्तला खेलते थे तो अपनी पर उपाना वाले है बस अत्या माले हुने भागी कुछ नहीं था लेकि नहां पर अगो जब बात रखने इस इस पर आगए तो वो उसको छोड़ने नहीं तरह रहना चाह रहते है और उसलिए दूसरे को जब शिदू करें उस पहीं तरी खिस नहीं के इसमें तो एक दूसरे को ताबा रहे थी जखमे खाए और दोनों भी एका लग लग जगा गिर पड़े दोनों ने वहीं तरह पर कितना अलिमिया आई है कि आज भी बिल्कुल यही बात है कि जिस चीज के लिए जिसका बादब किया गया है जिसका इंसान को जाहे राथवाली करने चाहिए जिसको जिसके लिए हम उमर मिखने चाहिए हम वो चीजों को तो बहुत जादा सस्ता और आसान चीज समझ रहे है इस चीजा को निवेंड़ानास कर रहा है 근데 दूसरी जो चीज़ है खुद की इंफ्राइबि ज्वेंगें कि नोजरानास करना से इन चूटी बात को छोड़िये क्यों तो बड़े वाह का सिटर्थ समय हुए आपसी में तु बड़ इतने जादा अहमेद देना शुब कर देते हैं और अपनी सफ़े तो पर या गवामी सफ़े पर कि जो मखासिके उनको नजरा लास करते हैं तो उनका कोई मखाम नहीं रहता वो बहुत जद्र इस जमीन में क्या हो जाते हैं दफ़न हो जाते हैं यही बात मुमिन शिप्रेल जन इस शत्रंच के बाजी के खेल के ज़रिये हमें समझाना चाहते हैं कि यह लोगोंने जब अंके लिवन वाम सबाजी जनी शाय तो गिर अफ्तार किया गया तो किसी चीज़ कोई किसी पर कुछ एसास हुआ नहीं हुआ लेकिन कहे रहा है कि एक खेल शत्रंच के जो खेल है उसके एक वजीर के वास्ते इन्होंने क्या किये एक दूसरे के आस्ते लड़े और एक दूसरे की गर्दने कार दिये और दोनों खत्म हो गए यही आज का अल्मिया है कि मस्मेमी चीजों को बहुत जाला आहिमत दे कर जो इनसारी जिंदेगी का जो बात है उसको नजर अन्दास कर रहे हैं हैं दोनों अपस में लड़कर अपने आपको खतम कर दे कोई पूर्साने हाल नहीं दोनों के लाशे महाँ पर क्या है पड़ी भी है अंधेरा हो गया था बाजी इछी हुई थी दोनों बादशा अपने अपने तख्त पर रोना खफरोज थे इन में हिसरत चाय भी थी गोई सर्व जजूद मेना इन लाशों को देखते थे इंसानी जिन्दगी की बेसबाती पर अफसूस करते थे जिसमें सर्व वश्ट का सबात नहीं देखिए यहां पर इस आज का हमारा जो अफसना है वो यहां उन्शित फिर्ट खतम कर देते हैं कि कह रहा है कि यह तो आपस में लड़के मर चुके हैं लेकिन जो शक्रत की खेल के जो बादिशा थे वो जो शक्रत पर महरे लगे वे थे वो आराम से बैठे थे उन्हीं कुछ फरख हुआ क्या बिलकुल नहीं और यही आपस में लड़कर अपने आपका एक्ताम कर दिये यही हाल हमारे पास कर दी है कि सि स्यास्ताम वो तो अपने अपने कुछ़ियों पर जहने बढ़े हैं लेकिन हम जो आपस में भाई भाई जाली से रहने वाले लोग यही आपस में एक ये दूसरे प्रकी चल उचाइन कर एक दूसरे कर चल आ हम उसी को ना developments कर रहे हैं और एक दूसरे को अधरादी जज़बात को दूर रखते हुने मुल्क के लिए अपनी ज़भात को जागर वेदार रखनी की तरखी में आपकी गई है पहला जो अफसान है वो यही पर खत्म होता है इंशायलोग इसके आगे का जो अफसान है वह हम अगले तश्य हमें देखते हैं झाल झाल झाल